हेलो फ्रेंड्स, और आज आप सबको jyotijain का जजने। और फ्रेंड्स, आज आपका दिन बहुत बहुत शुभ जाए। फ्रेंड्स, कल आपको मेरा टिप्स कैसा लगा? बहुत असरदार टिप्स है जो मैंने आपको बताया है, आपके संग शेयर किया है। तो इसी तरीके से मैं आपको रोज़ एक नए नए टिप्स ज़रूर दूंगी जिसका आप लोग भरपूर फ़ायदा उठा सके, क्योंकि आजकल कोई भी ऐसे टाइम में बार बार बाहर नहीं निकल सकता, आ, क्योंकि टाइम ऐसा नहीं है और लोगों को इसकी प्रॉब्लम होती होती है, कोई ये तो है नहीं कि ये प्रॉब्लम नहीं होती। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको फिर एक नए टिप्स के साथ मिलने के लिए आई हूँ और ये टिप्स भी आप सुन के आप कहेंगे कि वाकई में ये टिप्स का जो भी मैं सोल्यूशन बताऊंगी बहुत अच्छा है। तो मैं आप लोगों के संग शेयर करती हूँ। फ्रेंड्स, लोगों का गला बैठ जाता है। हाँ, गला बैठना, गला भी इस तरीके से बैठ जाता है फ्रेंड्स, कईयों की तो आवाज़ नहीं निकलती और वो इस तरीके से मतलब परेशान हो जाते हैं कि आवाज़ बिल्कुल धीरे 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 करके बंद होने लगती है और इससे हम लोगों को बहुत दिक्कत होती है। गले में दर्द भी होता है, गले में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। और ये मैं जो आपको इसका उपाय बताऊंगी बहुत ही अच्छा है, घरेलू है और घर में हमारे पास उसकी, उस प्रॉब्लम का हल के लिए घर में ही हमारे पास उसका सलूशन होता है। जो हमारी बड़ी बुजुर्ग लेडीज़ हमको बताया करती थी, मेरी अम्मा, मेरी अम्मा बहुत ही ज़्यादा मतलब घरेलू उपाय से हम लोगों को सही कर देती थी बचपन में। चोट लगे, शरीर में कोई भी प्रॉब्लम हो तो उसका सोल्यूशन झट से नहीं, कहते ना चुटकी बजाती वो हल निकाल लेती थी। तो मैं आज आपको बताती हूँ फ्रेंड्स, अगर किसी का गला बैठ गया है और गले में खराश है, बहुत ज़्यादा आवाज़ नहीं निकलनी है, तो मैं आपको बहुत ही अच्छे एक इसका टिप्स देती हूँ जो आप लोग इसको अपनाएंगे तो आप लोगों को इससे बहुत फ़ायदा होगा। तो चाहे तो आप जो भी मैं ये टिप्स वगैरह मैं आपको बताती हूँ, चाहे तो आप एक डायरी बना लीजिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है हमारे दिमाग में कोई बात होती है, कोई बात रह जाती है, कई बार हम भूल जाते हैं। उस टाइम जब हमें ज़्यादा दिक्कत होती है और हमारे दिमाग से ये बात निकल जाती है, तो आप एक डायरी बना लीजिए। जो कल मैंने आपको टिप्स बताया वो भी लिख लीजिए, और आज जो मैं बताने जा रही हूँ आपको गला बैठना, गला बैठना, इसका उपाय मैं आपको बताती हूँ। इसका उपाय ये है फ्रेंड्स कि हम अपनी किचन में मसाले तो यूज़ करते हैं, मसाले हमारी किचन में हर किसी की किचन में मिलेंगे। तो इन मसालों में जो ये गले बैठने का प्रॉब्लम हल करने के लिए वो है धनिया, धनिया फ्रेंड्स। और धनिया जो हमारे पास मसालों में होती है वो होती है पिसी हुई, लेकिन हमें इसमें यूज़ करनी है साबुत धनिया। साबुत धनिया आधी चम्मच के करीब हम मुंह में रख लें इसको, और एक जैसे टॉफ़ी की तरह टॉफ़ी की तरह इसका जूस धीरे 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 जो हमारे गले में जाए तो इसको मतलब एकदम से खाना नहीं है, इसको धीरे धीरे चूसते रहना चाहिए, जिससे इसका जो भी अरक है धीरे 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 हमारे गले से होके नीचे निकले। आप यकीन मानना फ्रेंड्स, कितनी ही पुरानी दिक्कत हो, कितने ही दिनों से प्रॉब्लम हो, आप ये तरीका अपनाएँगे तो गला जो हमारा बैठा हुआ एकदम से खुल जाएगा, गले की जितनी भी प्रॉब्लम, दर्द, खराश जो भी कुछ होएगा वो ख़त्म हो जाएगा। मैंने खुद अपनाया इस नुस्खे को और मुझे इससे फ़ायदा हुआ है। फिर मैंने और लोगों के संग भी इसको शेयर किया तो उनको भी फ़ायदा हुआ। तो बस मेरे मन में आया ये आप लोगों के संग ज़रूर शेयर करूँ फ्रेंड्स। तो गला बैठने में सबसे ज़्यादा असरदार है धनिया चूसना, साबुत धनिया चूसना मसाले वाला। तो आप ये अपना के देखना फ्रेंड्स, आप लोगों को भी इससे फ़ायदा होगा। और कल फिर मैं आपको एक नया टिप्स दूँगी बहुत अच्छा, और आगे की वीडियो ज़रूर देखना। आगे की वीडियो में बहुत अच्छा एक आपको आपकी मनपसंद चीज़ का चाट डालना सिखाया है, जो बहुत ही आसानी से घर में बहुत अच्छी तरीके से बन जाएगा और ज़्यादा आपको इसमें सामान की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो प्लीज़ मेरा वीडियो ये एंड तक ज़रूर देखना फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आप लोगों को मेरा जय जिनेन्द्र सुबह का। अब मैं फ्रेंड्स ये सुबह का मेरा नाश्ता तैयार हो चुका है। नाश्ते में फ़िलहाल मैंने ये ग्वार की फली बनाई है, जिसको मैंने साफ़ करके पहले ही रख ली थी। और ग्वार की फली के साथ मैंने फ्रेंड्स एक और सब्ज़ी बनाई है कुंगरू की, क्योंकि दोनों सब्जियाँ थोड़ी थोड़ी थी तो ये दोनों सब्जियाँ ही मैंने आज बना ली सुबह नाश्ते में। कुंगरू की सब्ज़ी मेरे हस्बैंड को बहुत पसंद है। तो चलिए फ्रेंड्स मेरा नाश्ता तैयार हो चुका है। इन सबको नाश्ता कराने के बाद, बाकी के सारे काम निपटाने के बाद आज मैं बहुत ही अच्छा अचार जो कम सामान से बनता है वो डालने वाली हूँ। आप भी देखिए। देखिए फ्रेंड्स मेरा बेटा ये अमिया लाया था इस तरीके से, ये छोटी छोटी आमी लाया था दो किलो। तो वो कह रहा था मम्मी आमी का अचार डालो, पर इसका अचार नहीं अच्छा बनता। अचार वो गोल वाली जो आमी आती है तो उसका बहुत अच्छा बनता है, इसका तो हींग वाली अमिया ही अच्छी बनेगी। तो हींग वाली अमिया के लिए मुझे क्या करना था फ्रेंड्स, इसके छिलके उतारने थे सबसे पहले इस तरीके से, और छिलके उतार उतार के मैंने इसको एक साइड रख दिया है फ्रेंड्स इस तरीके से। अब इसके सबसे पहले तो मैं छिलके उतारूंगी अमिया के। सारी आमियों के छिलके उतारने के बाद फ्रेंड्स में उसके बाद जो मुझे आगे करना है वो मैं आपको बताती जाती हूँ बारी बारी। ऐसा होता है फ्रेंड्स कि जो तेल वाली अमिया होती है ना, वो हमारी रामकेला आमी की बहुत अच्छी बनती है। पिछले साल मैंने इसका अलग डाला था, उसका अलग डाला था, लेकिन जो उसका टेस्ट था ना बहुत अच्छा था। और वो जब भी मैं अचार डालूंगी वो भी आपके संग शेयर करूंगी। फ़िलहाल मैं आज हींग की आमी बना रही हूँ, जो मेरे घर में सबको पसंद है और आप लोगों के घर में भी सबको पसंद होगी। तो किस तरीके से बनानी मैं आपको बताती हूँ। फ्रेंड्स मैंने आमी के छिल आमी को पहले अच्छी तरीके से धो के साफ़ करके रख दिया था।
थोड़ी देर बाद जब ये बिल्कुल सूखी सूखी हो गई थी, इसको अच्छी तरह पहुँच के इसके सारे छिलके उतार दिए मैंने और दो भागों में काट के इसकी बीच की गुठली निकाल निकाल के हिस्सा साफ़ करके रख लिया था। अब मैं इसको बिल्कुल बारीक बारीक पीसों में काटूँगी। चाहे तो आप इससे छोटे पीस भी काट सकते हैं, लेकिन मैं थोड़े लंबाई में बारीक बारीक पीस लूँगी। और आमी के ध्यान रखना फ्रेंड्स, बिल्कुल अच्छी तरीके से साफ़ करना है। कुछ भी इसमें कटा पिटा या कुछ भी ऐसा निशान नहीं रहना चाहिए जिसकी वजह से पूरी आमी ख़राब हो सकती है। तो चलिए फ्रेंड्स, आमी बनानी शुरू करते हैं अब हम लोग। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने ये पतली पतली बारीक बारीक अमियाँ काट के रख ली है। पिछले साल जब मैंने बनाई थी तो और भी इससे छोटे छोटे पीस कर लिए थे, लेकिन ये फ्रेंड्स कुछ एक हफ़्ते बाद ही बहुत सॉफ्ट और बहुत ही गली गली सी हो जाती हैं। हर तरीके की डाल रही हूँ, इस तरीके से काटी, अगली बार थोड़ी और छोटी काट लूँगी, वो आपकी मर्ज़ी, आप कैसी शेप दे सकते हैं इसको। चलिए फ्रेंड्स, अब मैं फटाफट किचन में जाती हूँ। इधर ये मम्मी मेरी, क्योंकि नीचे तो जा नहीं सकती और ना ही छत पे जा सकती तो कमरे में ही वॉक कर लेती हैं इस तरीके से। तो कम से कम आठ दस चक्कर ऐसे काट लेती हैं, एक चक्कर इधर और एक चक्कर इधर तो <laughs> इनका वॉक पूरा हो जाता है, घुमाई पूरी हो जाती है। चलिए फ्रेंड्स, आगे का हम जो भी काम शुरू करते हैं अपना, जो हम कर रहे हैं, कंटिन्यू आ जाते हैं। इस तरीके से मैं किचन में आ चुकी हूँ फ्रेंड्स। आपको क्या करना है, बारीक बारीक पीस काट के एक साफ से बर्तन चौड़े भिगोने में डाल के इसको रखना है, ठीक है, इस तरीके से। क्योंकि इसलिए कहिए चौड़े बर्तन में कि हम जो भी इसमें अब सामान डालेंगे तो उसको अच्छी तरीके से हम मिला मिला सकते हैं, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने अपनी सारी आमी इसके अंदर एक भिगोने के अंदर डाल दी है। अब मैं इसमें मसाले ऐड करूँगी। तो मसालों में ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, बिल्कुल कम मसालों में हींग की आमी बनाऊँगी। और देखना फ्रेंड्स, इतनी टेस्टी बनती है। तो चलिए फ्रेंड्स, उसके लिए सबसे पहले हमें सरसों का तेल चाहिए, थोड़ा सा लाल मिर्च चाहिए, नमक चाहिए और ये हींग। हींग फ्रेंड्स थोड़ी और मैंने इसे बारीक बारीक पीस ली, बाज़ार की आती पिसी हुई है, लेकिन आप कोशिश करना बिल्कुल बारीक हो। तो चलिए इसे सबसे पहले मैंने हींग ऐड करी है अचार के अंदर, ठीक है। और हींग की मात्रा आप ध्यान रखना, क्योंकि हम Hing Ka Achar बना रहे हैं तो ज़्यादा ही रखना, जो हमें हींग का स्वाद आए। लाल मिर्ची चटपटा खाते हो तो आप चटपटा बना सकते हैं, मेरे घर में चटपटा पसंद करते हैं तो मैं थोड़ा चटपटा बनाऊंगी। अचार ऐसा तो है नहीं फ्रेंड्स सब्जी की तरह खाया जाए, अचार तो बस थोड़ा सा लिया जाता है और थोड़ा सा लेने में भी ऐसा लगे कि बस स्वाद बदल गया हो। <laughs> चलिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें लाल मिर्ची भी ऐड कर दी है। अब ये नमक ऐड करूँगी फ्रेंड्स, ये देखिए नमक मैंने ऐड कर दिया इसके अंदर। नमक भी आप अपने हिसाब से, इतना तो मेरे को बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी आप लोगों को कितना करना है वो अपने हिसाब से आप डालते रहना। बस मैं आपको बता रही हूँ किस किस सामान की जरूरत पड़ेगी। अब सरसों का तेल दो किलो आमी का बना रही हूँ फ्रेंड्स, ये दो किलो आमी में छिलके गुठली निकाल के डेढ़ किलो आमी रह गई है सरसों का तेल। अब मैं इसे बहुत अच्छी तरीके से मिलाऊंगी फ्रेंड्स।
ये देखिए, इस तरीके से खूब अच्छी तरीके से मिलानी है फ्रेंड्स, क्योंकि तेल मैंने इसलिए डाला है कि जो मैंने इसमें नमक, लाल मिर्च और हींग जो मैंने इसमें ऐड करी है, तो हल्का सा तेल मैंने एक कलछी तेल लिया था, उसका आधी कलछी ही डाला है इसमें कि मसाला अच्छी तरीके से आमियों के लिपट जाए। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स, क्योंकि ऐसा होता है फ्रेंड्स सूखा डालते हैं तो वो नीचे बैठ जाता है, इस तरीके से तेल डालेंगे तो ये अच्छी तरीके से लिपट जाएगा आमियों के। इस तरीके से हमको मसाला मिलाना है फ्रेंड्स। ये देखिए, देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से खूब अच्छी तरीके से मिलाऊंगी मैं आपके आगे। ये देखिए, और फ्रेंड्स पिछली बार भी मैंने, आप यकीन माना, मैंने बहुत आमी का चाट डाल दिया था, मेरे बच्चों को बहुत पसंद है हिंग की आमी। ये हम लोग दाल चावल के संग तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और अभी मैंने कुछ दिन पहले एक अचार और बनाया है जो मैं आपको थोड़ी देर पहले, थोड़ी देर बाद दिखाऊंगी इसी अचार के संग, वो किस चीज़ का अचार है। अभी थोड़ी ना बताऊंगी, फिर आपको कैसे अभी पता चल जाएगा तो आप अभी से जान जाओगे कि मैंने किस चीज़ का डाला था, लेकिन उसके लिए थोड़ा आगे तक देखना ही है ना आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से, इस तरीके से आपको ये Hing Ka Achar जब अच्छी तरीके से आप मिला लो तो ये देखिए इस तरीके से आपका अचार आ जाता है। लाल मिर्ची है इसमें, हल्दी मैंने, आप ध्यान रखना फ्रेंड्स, हल्दी का यूज़ नहीं किया है मैंने, नमक, मिर्च, हींग और सरसों का तेल। अब बहुत अच्छी तरीके से मिला लिया। चौड़े बर्तन में डालने से ये फ़ायदा होता है फ्रेंड्स कि मसाले मेरे अच्छी तरीके से मिल चुके हैं। और आमी का साइज़ भी आपने देखा, मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काटा है, टाइम ज़रूर लगता है लेकिन ये बारीक बारीक काटने पे बहुत ही अच्छी लगती है। देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से पहले मैं और भी, अगर आप इसके छोटे पीस कर सकते तो कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए फ्रेंड्स, मेरा मसाला अच्छी तरीके से मिल चुका है। अब मैं इसको थोड़ी देर बाद एक डिब्बे में भर दूँगी। तो फ्रेंड्स क्योंकि ये दो चार मिनट के लिए इसे इसमें छोड़ दूँगी और उसके बाद एक डिब्बा प्लास्टिक का लेके, कांच का हो तो कोई बात नहीं, प्लास्टिक का बड़ा सा डिब्बा लेके इस, इस अमिया को मैं उसमें भर दूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने ये अचार अपना भर दिया है। कितना अच्छा कलर लग रहा है और खाने में भी बहुत स्वाद लगता है फ्रेंड्स ये। अब ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने दूसरा अचार किस चीज़ का डाला है, गाजर का। बेटा मेरा गाजर ले आया था दो किलो। अब वो गाजर कोई से खाए, मीठी बहुत थी, अच्छी नहीं लग रही थी क्योंकि गाजर खा खा के अब हम लोग उब गए हैं। तो मैंने क्या करा है, और ज़्यादा कुछ नहीं करा है फ्रेंड्स, इसको गाजर को इन पीसों में काट के सिर्फ एक दिन की इसको हवा दिखाई है। उसके बाद मैंने इसमें सारे मसाले ऐड करके इसका अचार डाल लिया है। इसमें मैंने अचार में ज़्यादा कुछ सामान नहीं घेरा, बस वही सरसों का तेल, नमक, मिर्च, सौंफ, राई, लाल मिर्ची भी डाल दी मैंने अच्छी तरीके से। बस इसको डाल के अच्छी तरीके से मसाले मिला के इसको रख दिया है मैंने। राई इसलिए डाली है फ्रेंड्स कि खट्टा इसी से ही होगा। चलिए फ्रेंड्स, इधर मेरा अमिया का अचार भी डल चुका है और मैंने गाजर का अचार भी डाल लिया है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप ये अचार ज़रूर बना के देखना और ये अचार खाने में भी बहुत टेस्टी होता है। और आज के टाइम में जिस तरीके से हमें खट्टा चाहिए तो आपको वो खट्टा भी पूरा मिलेगा। ठीक है फ्रेंड्स।